आप देख रहे हैं दखल न्यूज ग्रहमंतिय हमिश्या का दावा दस सालों में जम्मू कश्मिर देश का सबसे विस्सित राज्ज बनेगा दिल्ने में आतंगी हमले का आलर्ट अमेरिका ने कहा पाकिस्तानी आतंगी कर सकते हैं हमला राजसेन के पास बस नदी में गिरी साथ लोगों की मौत और 36 यात्री घायल मंत्री जीतू पडवारी से नाराज पडवारियों ने किया काम बंद कहा जीतू सारवजनिक माफि मागे और हर तरफ नबरात्री की धूम कहीं बारिश में गरबा तो कहीं शक्ति की उपास ना नमस्कार मनुस अत्यम शर्मा आप देखने दखल लिए जब ख़वरे विस्तार से कश्मीर से नुच्छे 370 हटाने अरू से केंदर शासित प्रदेश बनाने के बाद केंद सरकार प्रदेश का ज्यादा से ज्यादा विकास करने की कोशिश में है दिल्ली में कटरा वंदे भारत ट्रेन का उदघाटन करने के बाद ग्रह मंत्री अमिश शाह ने कश्मीर के विकास को लेकर बड़ा बयान दिया है अमिश शाह ने कहा कि जम्मू कश्मीर का अनुच्छे 370 की बज़ए से विकास रुका हुआ था अब वहां से अनुच्छे 370 हटने के बाद कश्मीर अगले 10 सालों में देश के सबसे विक्सित राज में से एक बन जाएगा बंदे मातरम ट्रेन का उधगाटन करने के बाद ग्रह मंतरी अमिश शाह ने अपने संबोधन के दौरान कश्मीर और आर्टिकल 370 का जिक्र करते हुए कहा कि कश्मीर से अनुचेत 370 हटाए जाने से पहले राज्य के विकास के बीच में कई रोडे थे अगले 10 सालों में जमू कश्मीर सबसे ज्यादा विक्सित राज्यों में से एक बन जाएगा बंदे मातरम एकसप्रिस की शुरुवात के साथ राज्य के विकास की शुरुवात हो गई है इस ट्रेन की मदद से राज्य में परेटन को बढ़ावा मिल सकेगा रेल्वे बॉर्ड के अध्यक्स स्री विनोग कुमार यादाव जी, उत्तर रेल्वे के महाप्रबंदक टिपी सिंग जी, स्सी जैन जी, यहां उपस्तित संसद्गां और यहां पदारे हुए भाईयों और बेहनों. कि सबसे पहले तो मैं आज स्री पियूस घोयल के नित्रूतों में काम कर रहे हैं, पूरे रेल विबाग के सभी लोगों को रदय से बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूं, कि आपने जम्मु कस्मीर को आज नवरात्री के सुब अवसर पर एक बहुत बड़ा तोफा देने क कश्मीर को विशेश राज्य का दरजा देने वाले अनुछे 370 को मोधी सरकार ने संकल्प पत्र के जरिये 5 अगस्त को बेसर कर दिया था, इसके बाद राज्य में हालातों को काबू में रखने के लिए बड़ी संख्या में सेना को तैनात किया गया था, अब वाहों की वज पाकिस्तानी आतंकी अमले की फिराग में है, इसके बाद सरकार ने कई महत्वपूर जगों की सुरक्षा बढ़ा दिया, अमेरिका ने आगाहा किया है कि पाकिस्तानी आतंकी जमू कश्मीर से जुड़े अनुचे 370 को खत्म किये जाने के करन भारत में हमलों को अन्जाम द की संगठनों पर शिकन जा कसा जाये तो इन हमलों को रोका जा सकता है अमेरिका के हिंद प्रशांत सुरक्षा मामलों के सायक रक्षा सचेव रैंडल श्राइवर ने कहा कि कश्मीर इस भारत सरकार के नए कदम से कई देशों को आशंका है कि आतंकी संगठन सीमा पार हमलों को अंजाम दे सकता है मुझे नहीं लगता कि चीन इस तरह का कोई संगर्ष चाहेगा या इसका समर्थन करेगा दूसरी तरफ पंजाब इस श्री गुरू रामदास जी अंतराश्री एरपोर्ट राजा सांसी और पठान कोट एरबेस फिर पर फिदाइनी हमले की आशंका जता जाने के बाद दोनों की सुरक्षा सेना को सौप दी गई है सेना ने एरपोर्ट और एरबेस को अपने सुरक्षा खेरे में ले लिया है राजासांसी एरपोर्ट पर उणानों की सुरक्षा के मद्दे नजर एयर फोर्स भी चौकस हो गई है और लगातार इस्थती पर नज पुल पर पहुचने से पहले रात होने की वजह से अधिकतर यातरी नीन में थे बस के गिरते ही चीक पुकार मच गई जिसे सुनका इस्थान ये लोग मदद के लिए ततकाल मौके पर पहुच गए वहीं लोगों ने पुलिस को सुचित किया जिस पर कोदवाली पुलिस बस वाँ SDRF की टीम भी राहत के लिए ततकाल मौके पर पहुच गई राज धाई बजे तक साथ यातरियों को शब नदी से आधी डूबी बस से निकाले जा चुके थे वहीं तीन दर्जन से ज्यादा घाईल यातरियों को बस से निकाल कर इलाज के लिए बिभिन वहनोख से राइसेंजिला अस्पताल भेजा गया घाईलों में कुछ यातरियों के इस्थिती गंभीर बनी हुई है बताय जा रहा है कि यहां पुलिया के पास एक गड़ा है जिसमें तेज रफ्तार बस का बैलन्स बिगड़ गया और वेब्रित की रेलिंग तोड़ते हुए सीधे उफनती हुई नदी में जागिरी हादसे में कुछ यातरियों के पानी में बहने की बाद भी सामने आ रही है हादसे में यातरियों को बचाने के लिए पानी में उतरी रेस्क्यू टीम को अधेरे में काफी परिशानी का सामना करना पड़ा बस में फसे यातरियों को निकालने में टीम के कुछ सदस्यों को ब इम्रतकों के परिजनों को दस-दस हजार रुपे की आर्थिक साहिता दी जा रही है वही दुरगटना में गंभी रूप से घायल हुए लोगों को साड़े साथ हजार रुपे और घायलों को पांच हजार रुपे की साहिता राशी दी गई आज सुभा प्रदेश के शिक्षा मंतरी प्रभुराम चौधरी घायलों से मिलने राशेन अस्पताल पहुँचे और उन्होंने बताया कि इम्रतकों के परिजनों को शाषन 4-4 लाख रुपे की आर्थिक मदद देगी इसकी संग्यान सरकार ले रही है और वहां राशेन के परिजनों के परिवारों के सांथ हम खड़े हैं परम्पिता परमात्मा से प्राट्टा करते हैं कि दिवंगता आत्मा को सांथ की दे उनके परिवारों को दुख सहन करने के खशमता दे उच्छी शिक्षा मंत्री जीतु पड़वारी के पड़वारियों पर रिश्वत खोर वाले बयान को लेकर प्रदेश भर के पड़वारी नारा चल रहे हैं पटवारियों ने जीतू पटवारी के बयान को लेकर तहसील में अनिश्चित कालीन हर्तार शुरू कर दी है पटवारियों ने अपने बस्ते दफ्तर में जमा करवा दिये हैं पटवारी ने मांग की है कि जीतू पटवारी खुले मंच से अपने बयान पर माफी मांगे। पटवारी खासा नाराज नजर आ रहे हैं। कुछ मांगे हैं इनकी जो जिनको लेकर वो इस हर्तार पर बैठे हुए आई हमारे साथ जिला पटवाई संके अध्यक्ष हैं उनसे बात करते हैं। क्या मांगे हैं उनके किन चीजों को लेकर आप नाराज हैं। मेन दो हमारा बेतनमान है अठाइसो का जो पूर्व से चला रहा है और सीम साहब ने भी अपने बचन पत्र में इसकी गोशना की थी जो कि आज तक पूरी नहीं की गई है। और पड़वारी सासन की एक महत्व कड़ी है। इसके बाब जूद भी उसको प्रेश्टाचार में आरोपेत खुले मंज से बोला जा रहा है। तो जीतु पड़वारी जो बयान वाजी की गई है। उससे पूरे पड़वारी संग आहत है। और पड़वारी जीयों की माँजिए है की वो खुले मंग से ही माफि मांगे। एक बढ़ा गयाकि जीतु पड़वारी जी ने माफि माजुने कहा ayam अगर अगर किसी को उन्होंने ठीट किया है। जब उन्होंने कुले मंज से हमें वेश्टा चार में सो परती साथ बताया है तो वो सो परती साथ यह बता है कि उन्हें आभी मांगे अपनी यह सब्द वापिस लें अपने कल दिग्विजे सिंग जी ने में भी बोला है कि कुछ पड़वारी भी घुसकोर है राजिस बीवाग में बहुत अनिताय चल वही है इसी कारण से और ज्यादा आहत होकर हरताल पर हम लोग गये हैं और हमारी मांगे ना पूरी की जा रही है और उल्टा सब को ब्रेश्ट बत कि जब तक कि इसको पूरा नहीं करेंगे हम अरताल नहीं बंद करें अनिस चिव्ट जिला अध्यक्ष पड़वाजिसंका साफ कहना है कि अगर मांगे नहीं मानी गई तो हरताल बंद नहीं होगे हमारे साथ कुछ और भी पड़वारी आई हम जानते हैं कि समस्यां क्या है स खुले मंच से 100% पटवारी भ्यष्ट बताकर जो आहत पहुचाई है सासन ने जिसका पटवारी संग पूरी जोर से ब्रोध करता है और कई दिनों से पिछली सरकार से लेकर अभी तक कुछ मांगे हमारी जो लंबित पड़ी हुई है शिर्प आस्वासन देकर आज तक उस पर कोई कारवाई नहीं हुई जब तक पूरी नहीं होंगी पटवारी संग अपनी हरताल से बापिस नहीं आएगा यसा हम लोगों ने दर संकल किया है जैसा कि पटवारी को घूसकोर बोल दिया खेंडेट परटन घूसकोर है और मानी ने पूर्मुक्वंत्री द्वारा भी कहा गया कि पटवारी बिना पैसे के कोई काम नहीं करते मैं पत्रकार महोद मीडिया के माध्या में उनको अवगत करा देना चाहता हूं कि जिए नाम बता है तो उसके खुलाब कारवाई करें नहीं तो कहीं न कहीं में समझ में यह आता है कि पटवारी को घूसित करके कुछ ला-कुछ चपाना चाहते हैं पड़वारी ने तो बोला भी तकिया हमारे पास कुछ सबूत है कि सानों से लोग हमना पास कंप्लेंड करके शिकारते आई हैं उनकी शिकारतों के आधहौर पर ही बोला गया है कि कुछ पड़वारी भ्रश्च रहे हैं कि अधिए एक बात और क्लियर की कि हम सिर्फ सभी पड़वारी को प्रश्च नहीं बोल रहे हैं इन दो रीजन के जो पर वाइरल हुआ बाद में अपनी सफाई पेस्ट कर रहा हैं जो की ट्वीटर पर कर रहा हैं यह साने खुले मंच से जब पड़वारी को मतलब बदनाम कि अगर वो ऐसा नहीं करते तो अपनी स्वाई माने के लिए लड़ाई आखरी दम तक लड़ेंगे उनका बोलना है को शिकारते भी उनके पास आई पड़वारी होना चाहिए हम ब्रश्टाचारी के साथ हो जो गलत करता है उसके साथ मह नहीं है लेकिन सभी को कहना गलत है अ जो की इसके हम कड़ी निंदा करते हैं तो पड़वारी संट साफ कहना है कि जब तक जी तो पड़वारी खुले मंज से माफि नहीं मांग लेते और उनकी मांगे पूरी नहीं हो जाती जब तक हटालिये जारी रहेगी अब देखना यह होगा कि मंत्री जी खुले मन्से माफी मांगेंगे या इन पड़वारियों को पीछे हटना पड़ेगा कैमेरमें तरुन यादोग साथ सत्यम शर्मा दखल नीज बोपाल मामले की जाच खुद विवादों की घेरे में है ऐसे में कमलना सरकार के परिवान और राजस सुमंती गोविन सिंग राजपूत ने कहा कि इस मामले का निश्पक शुरूप से खुलासा होना चाहिए भी लोग इस मामले में हैं कितने बड़े नेता क्योंना हो जितने बड़ा थिकारी क्योंना हो उनका बर्दाफास होना चाहिए जिनके पास रही है बहुत ज्यादा मनी वोई फसका है हनी में कहते हैं ज्यादा बोलना हानिकारक होता है मगर हर बार नहीं कभी-कभी ज्यादा बोलना आपको मशूर कर सकता है जी हाँ ऐसा ही हुआ 60 से अधिक घंटे से एक व्यक्ति लगतार बोल रहा है और लोग उसे सुनने आ रहे हैं सुनने वालों की बढ़ती भीरों से व्यक्ति का उत्साह बढ़ा रही है जिससे वो बिना थके लगतार समाज सेवा पर बोल रहा है व्यक्ति के लगतार बोलने से उसे सुनने वालों का मेला लगा हुआ है इस व्यक्ति को बोलते हुए 60 घंटे से ज्यादा समय हो चुका है चौथे दिन भी विकास का लगातार बोलना जारी है ये हैं देहदानी विकास पचोरी जिन्होंने अपनी देहदान की है और ये समास सेवा पर लगातार बोल रहे हैं विकास ने समास सेवा पर लगातार उद्बूधन का कारिक्रम रखा था विकास बिना थके लगातार बोलते जा रही हैं लगातार बोलना असंभव है मगर इस असंभव काम को विकास ने संभव कर दिया है विकास के लगातार बोलने की कला को प्रोचाहित करने के लिए अधिकारी भी उनको सुनने पहुच रहे हैं SP विदीशा विनायक वर्मा देर राद विकास को सुनने जालोरी गाडन पहुचे देदानी विकास पचारी का उत्साह बढ़ाया साथ में CSP भरत भूशन, शर्मा और सिविल लाइन टी आई आर एंच शर्मा भी मौजूद रहे एक तरफ नए परिवहन नियमों से जहां लोग परिशान है वहीं ये नियम बनाने वाले खुद इन नियम कानूनों का पालन नहीं करते सागर से BJP सांसद राज बहादूर ने अपनी गाड़ी पर नमबर लिखवाना तक कुछ इतनी समझा और वो बिना नमबर की गाड़ी में घूमते रहते हैं पुलिस भी ऐसे लोगों के खिलाब कोई एक्शन लेने की बजाए उनके सामने हाथ बादे खड़ी रहती है एक तरफ देश में नयवा कठोर परिवहन नियम बनाय जा रहे हैं और उनसे जनता परिशान हो रही है नियमों का पालन ना करने वालों पर बड़े बड़े जुर्माने किये जा रहे हैं वहीं संसद ने नियम कानून बनाने वाले भारतिय जंतापार्टी के संसद राज बहादूर ने अपनी गाड़ी पर नमबर लिखवाना तक उचित नहीं समझा जब उनसे पूछा तो कहने लगे कि मुझे नहीं पता कि नमबर नहीं लिखा है अब नमबर लिखवाते हैं पुलिस प्रशाशन भी आम लोगों को तो नियम कानून के नाम पर कुछ ज्यादा ही सक्त हो जाता है लेकिन राजनेताओं पर कारिवाई करने से बश्टा ही नहीं उनके सामने हाद बांधे खड़ा नजार आता है फिल आलबक्त हो चलाए छोटे से ब्रेक का ब्रेक के बाद फिल हाजी रहिए दखल लिउज आप देख रहे हैं तखल लिउज तंगीत की स्वर लहरियों से सांस्क्रित एक ताने बाने तक चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ता जोपड़ी से महलों तक थेलों से मेलों तक पकडंडियों से सडकों तक गाउं से शेहरों ता व्यापार से उद्योगों ता राज़्टीती से उट्मीती ता दखन न्यूज आपके हट्व आप देख रहे हैं दखन न्यूज ग्वालियर की क्राइम ब्रांच पुलिस ने मोहना के एक धावे पर छापा मारकर प्रामीनों को बेशता था ग्वालियर क्राइम ब्रांच की टीम ने जब इसके यहां चापा मारा तो इसके पास बानवे ड्रम भरकर डीजल मिला धाबा संच्राल को वा जप्त डीजल को मोहना पुलिस के सुपुड कर दिया गया और मोहना थाने में इसी एक्ट के तहत प् परताल के लिए निकले थे पुलिस को सूचना मिली थी कि डौरा च्छेत्र में एक धाबे पर भारी मात्रा में डीजल रखा हुआ है SDOP प्रमीन अश्ठाना ने बताये कि इस मामने में एक आरोपी वीर सिंग धाकर अभी फरार है और पुलिस उसकी तलाश कर रही है कल यह हाईवे पर एक दावा आए 12 सर्कार उसकी बगल की बिल्डिंग है उसमें मुखिर सुचना पर से क्रांगांच और मोहना पुलिस सब्सक्राइब नवरात्री में माय जी यानि दंतेश्वरी देवी के दशन के लिए श्रत धालू दू-दूर से दंते बड़ा पहुंच रहे हैं इनमें कुछ भक्त ऐसे भी हैं जो मननत पूरी होने पर क्रतग्यता जताने गुटने के बल या फिर सड़क पर लुड़कते हुए और लेट कर्मा के दरबार में पहुंचते हैं मैया के दरबार में शद्धालों की आस्था हर दिन बढ़ रही है श्रीदन तेश्वरी शक्तिपीट में नवरात्र के अफसर पर शद्धालों की बड़ी भीड रहती है सुभा विशे श्रिंगार और मंत्रो चार के साथ पूजन संपन्न होता है इसके साथ ही दिन भर शद्धालों का रेला मंदिर में लगा रहता है शद्धालों में कुछ ऐसे भी हैं जो मनुकामना पूर्ण होने पर क्रतग्य ता जताने लेट कर लुड़कते हुए पेट के बल सरक कर तो घुटने टेकते माई के दरवार में पहुचते हैं इन में से अधिकांज घुटने के बल या सड़क पर लुड़कते हुए माई के दरवार में पहुच रहे हैं इनके साथ उनके कुछ सहयोगी भी हैं जो रास्ते में पड़े धूल कंकर को साफ कर रहे हैं खराब और उखडी सड़के शद्धालों को चुनोती दे रही हैं लेकिन माई का अगहाद प्रेम और आस्था के बीच यह दर्द सहते हुए विमुस्कुराते हुए आगे वड़ रहे हैं जगडलपूर बीजापूर के यह शद्धालू गीदम पहुचने के बाद दंतेवाडा के लिए रवाना होते हैं अब इस सब को देखते हुए प्रशाशन ने नवराद पर जगडलपूर बीजापूर से दंतेवाडा की और आने वाले सभी वहानों की रफ्तार नियंतरत रखने के निर्देश दिये हैं नवरातर के मौके पर रतला में बारिश के बीच भी मा की आराधना में गर्वे किये जा रहे हैं तड़के और संध्या के समयन कालिका माता मंदिर प्रांगर में पारंपरिक गर्वा किया जाता है बरस्ते पानी में भी यह गर्वे जारी रहते हैं रतलाम का प्राचीन और एतिहा सिक्षी कालिका माता मंदिर इन दिनों आकर्शक का केंद्र बना हुआ है। यहां प्रति दिन दर्शनों और पूजा अर्चना के लिए तो शद्धालों का सालाब उमरता ही है लेकिन नवरातरी की दिनों में यहां का माहौल दाशनी रहता यहां सुभा और शाम दोनों समय गर्वे होते हैं। इन्दर देवता की महरबानी के बीच बरस्ते पानी में भी बालिकाओं के उच्साह में कमी नहीं आई। और पूरे उच्साहा और शद्धा के साथ गर्वे किये। कालिका माता मंदिर जन जन की आस्था और शद्धा का केंद्र है। यहां वर्षों से सुभा और रात में गर्वा रास का आयजन हो रहा है। इसमें बड़ी संख्या में बालिकाओं यूवतियां और महिलाएं गर्वा रास कर मादुर्गा की आराध्ना कर रही है। सुभा बरस्ते पानी में यूवतियों और महिलाओं ने गर् श्रद्धालू देवी की भक्ती में लीन होकर नाश्ते गाते चारी मिली के क्रांती श्वर सिव मंदिर पहुचे। श्व सेन भी यात्रम शामिल रहे। श्वर का आयजन किया गया। कारिक्रम की शुरुवात CMHO भोपाल डॉक्टर सुधी डेहरिया ने की। कारिक्रम में डॉक्टर सुधी डेहरिया ने कुष्ट मरीजों के घावों की सफाई की। अवं जल, तेल, उपचार की विधी के विशे में मरीजों को बताया। सभी मरीजों को पद, रक्षक, सेंडल भी प्रदान किये गये। कारिक्रम में उपस्तित सभी लोगों ने अपने शेहर को प्लास्टिक मुक्त रखने नशा नहीं करने एवं अपने आसपा सफाई रखने का संकल्प लिया। कारिक्रम के अंत में शिवर में आये कुछ रोगियों को आने जाने का व्याय प्रदान किया गया साथ ही भोजन कराकर उनको स्वरक्षा किट का वित्रन भी किया गया। अज 40 जाने इस अफसर पर सिंधु सेना ने लोगों से चाइना के सामान का उप्योग ना करने का संकल्प दिलवाया। सिंधु सेना के प्रवक्ता ने कहा कि भारत को सोने की चिरिया बनाना है अब चीन को बाजार से हटाना है। चीनी सामान का वैश्कार चीन की आर्थिक कमर को तोड़ेगा और भारत को मजबूत करेगा। सिंदु सीना ने स्वदेशी अपनाओ और देश बचाओ का नारा दिया। ब्लॉक कॉंग्रेस कमेटी के तत्वाधान में गांधी जी एवम शास्त्री की जैंती के अफसर पर पदियात्रा का आईजन किया गया। बोपाल के गोविंदपुरा इस्तित आईटी ऑडिटोरियम में के पीएम मेलोडीज ने संगीत सध्ध्या सदाबहार गीतों की एक शाम कारिकरम का आईजन किया। कारिकरम की शुरुवाद दीप प्रजलित करकी गई। गायक कलाकारों ने सोलो और ड्विट गीतों की प्रस्तुती दी। कारिकरम में मुहमद रफी लता मंगेशकर किशोर कुमार सहित कई गायकों के गाने गाये गए। कारिकरम में दिल की नजर से कस्मेवादे प्यार वफा सब तेरे नाम का दिवाना जैसे गाये। जाजनी बड़ा को जाजनी जीजर ए जिंदेगी तो है सकर में जो मुहमद रफी लता में किसी आलगी किसी आलगी किसी आलगी किसी आलगी संशर में अगे ना और कर। मेरे मुद रफी नाम कर। कोई किसी सवाल नहीं ये चुते ना ना दोगा क्या जुटा ही सही तकर्पर की लीजों कोई हमें जान से झिल्टा ही सही इसमें हमारा पहला प्रयास रहा है, हम इसमें नहीनी प्रतिभ्याओं को अफसर देंगे और यह हमारा गहर लापकारी हम प्रोग्राम करते हैं तनाव भरी जिन्दगी में एक दवा की तरहा कारे कर रहा है कारे करम का उदेश नई प्रतिभाओं को मंच देना है दुनिया सब्सक्राइब जिसने ही दिन्दगी में दिया हमारे जो कलाकार है वो भी एक सेक आर्टिस्ट है और इसमें 70 परसंट आर्टिस्ट हैं जिनको पहली बार स्टेज यहां पर मिल रही है तो ऐसा हमने प्रयास किया था और इश्वर ने हमारे कितना प्रयास को सफल किये तो सब आडियन्स और बाकि सभी लोग आप लोग बताएंगे और हम लोग सबी गायन का शौक रखते हैं और स्वाविक है कि जैसे डॉक साब ने बताया कि तनाव भरी जिन्दगी के लिए संगी साधना है जिससे हम टेंशन फ्री हो सकते हैं तो हम इसी के प्रयास में हम लोग ये ग्रूप को हमने जनरेट किया हुआ है बॉलीवूट के बाश्या शाहरुक के जन्म दिन में भले ही एक महीने का समय बचा हुआ है लेकिन फैंस एक महीने का इंतजार नहीं कर पा रहे हैं शाहरुक के फैंस के उत्साह का इस तर ऐसा है कि एक महीने पहले ही ट्विटर पर हैज वन मन्थ फॉर एसर के डे सेलिबरेशन शुरू कर दिया गया है वालिवूड के वाच्छाह कि इंखान शाहरु खान के जनम दिन के लिए अभी एक महीने का समय बचा है लेकिन ऐसा लगता है कि उनके फैंस दो नवंबर तक का इंतिजार नहीं कर सकते हैं शारुक के फैंस में उत्साह इतना है कि उन्होंने ट्विट पर बन मन्थ फॉर एसर केडी के साथ तीज दिन पहले ही सेलिबरेशन शुरू कर दिया है हैश्टेग अब माइक्रो ब्लॉकिंग साइट पर वाइरल हो गया है जिसमें फैंस अपने पसंदीदा अभिनेता की तस्वीरे और वीडियो शेयर कर रहे हैं शारुक के बचपन की तस्वीरों को शेयर करने से लेकर उनके घर मननत के बाहर इंतजार कर रही भीर की क्लिप तक शेयर कर रहे हैं इनके साथ ही शारुक खान ने फैंस के बथडे के एक महीने पहले ही उन्हें ट्विट पर ट्रेंडिंग लिस्ट में टॉप स्पॉट दिया गया है एक यूजर ने लिखा इस चाच डम क्या है अगर तुम वाकई जानना चाहते हो तो दो नवंबर को मननत आओ बता दें कि शारुक खान अपने जनम दिन के दिन मननत के बाहर आकर अपमे प्रशन्शकों का अभिनत वादन करते हैं एक टुटव यूजर ने करण जोहर के चाच शो की क्लिप शेयर की जिसमें टाइगर शाफ, अनन्या पांडे और तारा सुतारिया है उन्होंने वीडियो का कैप्शन दिया फिल्मों के अलावा कई चीजें हैं जो हमें उनका फैन होने के लिए प्रेरित करती हैं इस वीडियो में कारण पूछते हैं सल्मान, आमिर या शारुक आपका फेवरिट खान तो टाइगर ने कहा मैं अभी सभी को प्यार करता हूँ लेकिन मुझे नहीं पता मैं शारुक खान सर की और जादा फिल्में क्यों देखता हूँ उन्हें off और on string जो किया है जो empire खड़ा किया है कहां से कहां तक पहुचे हैं इसलिए मैं उनका fan हूँ पुरानी कहावत है जैसी संगत में रहते हैं वो रंग ढंग हम पर भी चड़ने लगता है आज वीडियो वाइरल में बात एक ऐसी मुर्गी की जो बत्कों के साथ रहकर उनके जैसी हो गई है इस मुर्गी का वीडियो जम कर वाइरल हो रहा है शायद इसको कहते हैं संगत का सार जिसके साथ रहोगे वैसे ही हो जाओगे अब आप इस मुर्गी को ही देख लीजे ये दिन बर बतकों के साथ रहती है और रात को उनके सोने की जगहा आ जाती है और अब उन जैसी ही हो गई है बतकों के साथ रहते रहते इसमें भी बतकपन साफ नजर आने रगा है अब तो इसने अपना अंदाज ही छोड़ दिया है और डख वॉक शुरू कर दिया है जो भी इस मुर्गी को देखता है वो ठाके लगाय बिना नहीं रह पाता आप भी देख ले मुर्गी का डख वॉक इस बुलेटन में फिलाल इतना ही आप देखते रहिए दखल न्यूज दखल आपके हग में आप देख रहे हैं दखल न्यूज संगीत की स्वद लहरियों से सांस्क्रित एक ताने बाने तक चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ तक जोपड़ी से महलों तक ठेलों से मेलों तक पकडंडियों से सडकों तक गाउं से शेहरों तक व्यापार से उद्ध्योगों ता राज़्टीती से कूटनीती ता दखन न्यूज आपके हद्ध कर देख रहे हैं दखन न्यूज झाल